मध्यप्रदेश के शाजापुर्जले के रिछोदा गाउं में लापर वाही के चलते आज एक रदे मैं घटना घटित हुई गाउं के एकेडविय पढ़ने वाले स्कूली बच्चों से भरी मारूती ओमनी गाड़ी रिवर्स लेते समय खुले कुए में जागिरी वह उसमें सवार सभी बच्चे कुए में जागिरे प्रत्यक्ष दर्शियों के अनुसार गाड़ी में बैठे सभी बच्चे 5 से 10 साल के थे जिन में से 4 बच्चों के मौत की खबर है गौरतलब है कि यह खुला हुआ कुआ स्कूल के बहुत ही नजदीक है वह काफी बड़ा है लेकिन इसके आसपास सुरक्षा के कोई भी इंतजामात मौजुद नहीं है लापरवाही की चलते कोई भी घटना घटित हुना यह आमजद है और आज यह दर्दमई घटना छोटे छोटे मासूम बच्चों के साथ घटित हुई जो की प्रशासन की एक बहुत बड़ी लापरवाही है प्रात्मिक स्कूल के पास इस तरह के कोई का बिना सुरक्षा के मौजूद हुना यह अपने आप में ही सोचने वाली बात है कि बच्चों के साथ इस तरह की घटना कभी भी हो सकती थी अब मारे गए बच्चों को तो वापस नहीं लाया जा सकता लेकिन स्कूल में पढ़ने वाले दूसरे बच्चों को तो बच्चाया ही जा सकता है अब देखते हैं प्रशासन द्वारा इस घटना के बाद क्या किया जाता है अब सब प्रशासन के हाथ में है